नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि 14 अप्रैल यानी कि अंबेडकर जयंती के लिए आप व्हाट्सअप डीपी कैसे बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अपने मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करके। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट ट्यूटोरियल बताने वाले हैं और आप अपने स्मार्टफोन के थ्रू ही अच्छे से अच्छा और बहुत ही खूबसूरत टाइप का डिस्प्ले पिक्चर बना सकते हैं। तो दोस्त वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो आगे बढ़ाने के पहले अगर आप नए हैं, वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखिए ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना होने पाए। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों अंबेडकर जयंती से रिलेटेड व्हाट्सअप डीपी बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने स्मार्टफोन में पिक्सल नाम का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना होता है। एप्लीकेशन डाउनलोड आप प्ले स्टोर से करेंगे और ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखता है। अब सबसे पहले आपको इसका साइज सेलेक्ट कर लेना होता है, तो थ्री डॉट्स पर आना है और यहाँ इमेज साइज वाले ऑप्शन पर आपको जाना है। यहाँ पर कस्टम वाला जो साइज है, ठीक है, आप देख सकते हैं 1280 और 1280 लेंथ और विड्थ दोनों एक ही है, तो यही साइज आपको रहने देना है। अब उसके बाद बारी आती है कि इसका जो बैकग्राउंड है वो आपको सबसे पहले वाइट कर देना है। तो आपको स्लाइड वाले बटन पे आना है और कलर वाले सेक्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पर कलर आपको चूज़ कर लेना है इसका बैकग्राउंड वाइट, ठीक है, ये वाइट मैंने कर लिया है। अब चूँकि व्हाट्सअप का जो डीपी होता है वो गोल होता है, सर्किल में होता है, तो प्लस वाले बटन पे आपको आना है और यहाँ पर शेप वाले बटन पे चले जाना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको काम क्या करना है, यहाँ पर एक सर्किल दिख रहा होगा रेक्टेंगल, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर बहुत सारे साइज हैं और आप जिस भी शेप में चाहें तो उस शेप में आप डीपी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सर्किल वाला लेना चाहता हूँ, तो सर्किल वाले पर आपको क्लिक कर देना है। अब क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार का पेज दिखता है। हालांकि अभी ये व्हाइट बैकग्राउंड है इसलिए नहीं दिख रहा है, तो यहाँ पर आपको राइट क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, ठीक है, बीच वाले सेक्शन में क्लिक करना है और स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा जाना है और यहाँ पर स्ट्रोक का बटन दिखता है, ठीक है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है और इसे आपको इनेबल कर देना है। अब इनेबल करने के बाद यहाँ से आपको जो भी कलर पसंद आता है वो कलर आप चूज़ कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर ब्लू कलर देखना चाह रहा हूँ, तो ये ब्लू कलर मैंने सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है, और इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ, तो ये मैं इतना बड़ा इसको रखना चाह रहा हूँ, ठीक है, और ये आपका साइज़ इतना बड़ा हो गया। अब यहाँ पर इस जो सर्किल का कलर दिख रहा है इसको आपको कम ज़्यादा करना है, तो आप इसको प्लस करके बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। तो मैं इतना कलर रहने देता हूँ। देन उसके बाद आपको यहाँ पर स्लाइड वाले बटन थ्री डॉट्स के नीचे क्लिक करना है और इसे लॉक कर देना है, ठीक है। अब ये आपका पहला स्टेप था, ये काम आप ख़त्म कर लेते हैं तो आप समझिए कि डीपी बनाने के लिए एकदम तैयार हो चुके हैं। अब दूसरा काम आपको करना है कि आपको गूगल पर जाना है, ठीक है, वहाँ से आपको जिसका भी डीपी में फ़ोटो लगाना है, जैसे कि डॉक्टर अंबेडकर का, चूँकि मैं अंबेडकर जयंती से रिलेटेड यहाँ पर बना रहा हूँ तो डॉक्टर अंबेडकर का फ़ोटो पीएनजी में डाउनलोड कर लेना है।
अगर आप दुर्गा पूजा या फिर किसी अन्य महापुरुष के बारे में यहाँ पर डीपी को बनाना चाहते हैं तो उनकी फ़ोटो आपको डाउनलोड करके रख लेनी है। तो मैंने जो फ़ोटो रखा है अब वो फ़ोटो मैं गैलरी से यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट कर ली है, ठीक है, और ये पीएनजी में है इसलिए इसके पीछे का बैकग्राउंड जो है वो शो नहीं होगा, तो देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। अब इसे आप जहाँ पर भी चाहें वहाँ पर लगा के इसे एडजस्ट कर सकते हैं। अब आपको लगता है कि इस फोटो का जो कलर है तो ठीक है, थोड़ा सा ब्राइट होना चाहिए, शाइनी होना चाहिए, तो इसको अभी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं कलर थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। कलर बढ़ाने के लिए आपको बीच वाले बटन पर आना और स्लाइड स्क्रॉल करते हुए आपको आना है, ठीक है, राइट में, और यहाँ पर कलर फिल्टर वाले पर क्लिक करके आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इतना कलर मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि ये रहना चाहिए। उसके बाद फिर से आपको क्या करना है, इसे लॉक कर देना है। तो आपको इसे लॉक करके रख लेना है, ठीक है। आप कोई सा भी किसी भी प्रकार का फ़ोटो यहाँ पर लगा सकते हैं। मैंने बहुत सारे यहाँ पर फ़ोटोज़ यहाँ पर लगा के बनाए हुए हैं, ठीक है। इतना काम आपको कर लेना है। अब दूसरी बारी आती है कि यहाँ पर आपको कुछ लिखना है, ठीक है। तो जैसे कि अंबेडकर जयंती से रिलेटेड काफ़ी सारे लोग लिखते हैं जय भीम वगैरह, तो मैं वहाँ पर इसको मेंशन कर देता हूँ। तो फिर से आपको प्लस वाले बटन पे आना है, टेक्स्ट वाले बटन पे जाना है और इसको दो बार क्लिक करके आपको यहाँ पर इसमें लिख लेना है जय भीम, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जय भीम लिख देता हूँ। अब क्या करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर कैपिटल ए जो लिखा है उस पर क्लिक करना है, चूँकि ये फॉन्ट से रिलेटेड है, और आपको स्क्रॉल करते हुए फॉन्ट वाले बटन पे आना है और आपको माई फॉन्ट्स वाले पर जाके इसको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब फॉन्ट सेलेक्ट हो गया, देन आपको साइज वाले इमेज पर जाना है और इसका साइज जो है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। अब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि जय और भीम के बीच में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है। तो इसको मैं कम कर देता हूँ, यानी कि बीच में जो स्पेसिंग है उसको कम करता हूँ और यहाँ पर लाइन स्पेसिंग वाले बटन पर क्लिक करना है, ठीक है। तो आप इसको देखेंगे कि ये थोड़ा सा कम हो गया है, ठीक है। ये लाइटिंग का जो था वो मैंने कम कर दिया है, ठीक। अब क्या करना है कि यहाँ पर आपको कलर इसका सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर कलर वाले पर आना है और इसका कलर मैं कर देता हूँ ब्लू, ठीक है। तो ब्लू कलर देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब फ्रेंड्स क्या करना है कि फिर से आपको स्लाइड वाले बटन पे आना है और इसे लॉक कर देना है। ये लॉक हमेशा करते रहिएगा क्योंकि इसके थ्रू आप इमेज को कहीं पर भी अगर इस हिलाते हैं, स्क्रॉल करते हैं तो वो हिलेगा नहीं। अब ये हो गया दूसरा स्टेप। अब यहाँ पर आप चाहें तो अपना फ़ोटो नीचे लगा सकते हैं, अपना नाम लिख सकते हैं या कुछ भी, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए कि मैं किसी का नाम लिख देना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे कि मैं लिखता हूँ अमन, ठीक है। तो ये अमन के नाम का मैं यहाँ पर बना रहा हूँ, ठीक है। अमन मैंने लिख दिया जिनका नाम है, या कैपिटल ए कैपिटल बी जो भी लिखना चाहते हैं वो लिख सकते हैं। तो अमन मैंने यहाँ पर लिख दिया है। देन उसके बाद फॉन्ट फिर से आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर कांट बोल्ड ही सेलेक्ट कर रहा हूँ और इमेज का साइज़ जो है वो थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ और ये यहाँ पर मैं इसको फिट कर देता हूँ, ठीक। और ये भी काफ़ी अच्छा लगेगा देखने में, बहुत ही गजब का है ये, और इसकी क्वालिटी भी आपको ध्यान देना है कि अच्छी रहनी चाहिए, ठीक है। अब ये हो गया। अब इसमें आप चाहते हैं कि कलर ब्लू हो या कोई सा भी, मैं यहाँ पर अगर रेड रखता हूँ तो आप देख सकते हैं रेड कलर भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। फिर से आपको इसे लॉक कर देना है तो लॉक कर दीजिए। और नीचे आप चाहें तो कुछ और भी लिख सकते हैं, जैसे 14 अप्रैल लिख सकते हैं, ठीक है, अंबेडकर जयंती लिख सकते हैं, या जो भी आप लिखना चाहें लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि 14 अप्रैल लिख दूँ, ठीक है, चूँकि माना जाता है कि इनका जन्म 14 अप्रैल को हुआ था, तो चौदह, तो ये यहाँ पर मैंने लिख दिया। फिर से यहाँ पर मैं जाता हूँ और इसका साइज़ जो है और फॉन्ट जो है वो मैं कांट बोल्ड ही सेलेक्ट करूँगा और इसको फिर से स्क्रॉल करते हुए यहाँ पर मैं नीचे यहाँ पर लिख दूँगा, ठीक है, नीचे फिट कर दूँगा सबसे नीचे।
और ये देखिए अब यहाँ पर मैं इसका कलर भी चूज़ कर ले रहा हूँ, चूँकि मैं इसका कलर भी ब्लू रखना चाहूँगा। ठीक है, तो ये ब्लू कलर हो गया है। अब ये पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। अब चाहें तो आप इसके पीछे का बैकग्राउंड हटा सकते हैं, तो यहाँ पर स्लाइड वाले बटन पे आना है, ट्रांसपेरेंट वाले पे, इस पर क्लिक करेंगे तो ये एक पीएनजी ग्रुप में लोगो हो जाएगा, जिसको आप कहीं पर भी रख सकते हैं। लेकिन अगर इसको आप व्हाट्सएप पर लगाएंगे तो पूरी तरीके से व्हाट्सएप पर फिट नहीं होगा। ठीक है, तो अभी इसको व्हाट्सएप पर भी लगा के दिखाते हैं। अब मैं यहाँ पर इसका बैकग्राउंड जो है वो वाइट ही रखना चाहूँगा, तो वाइट यहाँ पर रख देता हूँ। अब ये पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। इसमें और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप लिख सकते हैं, ठीक है, और भी बहुत अच्छे डिज़ाइन से भी आप इसको बना सकते हैं। तो अब इसे सेव करते हैं, तो प्लस वाले के राइट में एक बटन दिख रहा होगा, सेव बटन, इस पर क्लिक करना है। तो सेव एज इमेज, तो सेव एज यहाँ पर हम इसको पीएनजी में लिखेंगे और कस्टम पर जाने के बाद अल्ट्रा में इसे सेव कर लेना है। तो सेव टू गैलरी, ठीक है, इमेज को आपको सेव करके रख लेना है। अब जैसे ही इमेज सेव होता है तो इसे मैं व्हाट्सअप पर लगा के भी दिखा दूंगा कि इसमें क्वालिटी कितनी बेहतर हो जाएगी। तो इमेज आप देख सकते हैं जो अभी मैंने कन्वर्ट किया था वो कुछ इस प्रकार का यहाँ पर शो हो रहा है और इसकी क्वालिटी आप देख सकते हैं कि कितनी बेहतर है कि कोई भी लेटर्स जो है वो अच्छे से जूम करेंगे तो अच्छे से दिखेगा भी। अब चलिए बारी आती है कि हम इसे व्हाट्सअप के स्टेटस पर या व्हाट्सअप डीपी पर कैसे लगाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इमेज को मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अब उसके बाद यहाँ पर आपको डन कर देना है। तो डन करेंगे तो जैसे ही आप डन करते हैं देख सकते हैं आप इमेज ये अच्छे तरीके से फिट हो चुका है, लग चुका है। तो इस तरीके से आप अपने व्हाट्सएप पर डीपी बना के खुद ही इसे आप लगा सकते हैं। I hope friends यह वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा और वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। THANKS FOR WATCHING.